नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत आपका कोहिनास किचन में। आज की Recipe जो हम बनाने वाले हैं वो बनाएंगे Aam panna. इसका मैं आपको कॉन्सेंट्रेट बनाना बता रही हूँ, जो आप एक बार बनाओगे पूरी गर्मियाँ Aam panna को एंजॉय करोगे। फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं इसके लिए हमें क्या चाहिए। सबसे पहले लेंगे हम कच्चे आम, जिसे हम कैरी भी बोलते हैं। ये मैंने आधा केजी लिए हैं। तो हम सबसे पहले इसकी स्किन को रिमूव करेंगे। इसको मैं पील कर लूँगी अच्छे से, सारा छिलका हम हटा देंगे। छिलका हटाने के बाद अभी आपको करना क्या है, इसका गूदा जो है वो निकाल के अलग कर लेंगे और गुठली को कर देंगे अलग। फ्रेंड्स, गर्मियों के मौसम में Aam ka panna बहुत ही अच्छा माना जाता है क्योंकि ये बाय नेचर ठंडा होता है। इसे हर कोई सजेस्ट करता है कि गर्मी के मौसम में Aam panna ज़रूर पीना चाहिए, इससे बॉडी में ठंडक मिलती है। तो आज मैं यही Recipe आपको बताने जा रही हूँ, ताकि इसके लिए आपको बार-बार Panna ना बनाना पड़े। आप एक बार बनाकर रख लोगे कॉन्सेंट्रेट तो बार-बार उसे एंजॉय कर सकते हो। तो लीजिए, ये हमारा सारा पल्प अलग से हमने निकाल लिया है। अब इसको डाल लेते हैं एक पैन में। इसमें डालूंगी अब एक गिलास पानी। पानी आपको बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है क्योंकि ये बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी पक जाता है। तो चलिए फ्लेम को ऑन करते हैं और इसे हम पका लेते हैं अच्छे से। फ्रेंड्स, ये बहुत जल्दी पकेगा, आपका सॉफ्ट हो जाएगा जब तक, तभी तक हमें पकाना है इसे। ये पल्प बहुत जल्दी ही मिक्सअप हो जाता है, बड़ी जल्दी पककर ये रेडी हो जाएगा। जैसे ही आप देखें कि ये सॉफ्ट हो गया है, ये देखिए ये बिल्कुल अच्छे से पक गया है, बिल्कुल गल गया है ये अच्छे से। तो बस इतना ही हमें चाहिए। गैस को कर देते हैं बंद और इसे हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तो चलिए, मैंने ये लिया है दूसरा पैन जिसमें हम डालेंगे Sugar. यहाँ मैं चीनी ले रही हूँ दो कप, जो अगर वैसे माप से देखी जाए तो ये 500 ग्राम है। इसमें ऐड करेंगे एक कप पानी। अब हमें इसे पकाना है अच्छे से जब तक कि एक तार की चाशनी इसकी तैयार ना हो जाए। तो फ्लेम को करते हैं ऑन, बीच-बीच में चलाते हुए ऐसे अच्छे से चाशनी को रेडी कर लेते हैं।
ये देखिए, चाशनी हमारी लगभग पककर रेडी है। अगर आप हाथ से लेकर इसे देखोगे तो एक तार की बननी चाहिए, आपको इतनी पकानी है ये। फ्रेंड्स, जब तक ये हो रहा है तब तक हम पल्प को रेडी कर लेते हैं, क्योंकि हमारी चाशनी लगभग रेडी है। तो ये पल्प इसे हम मिक्सर ग्राइंडर में डालकर या ब्लेंडर में डालकर बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। तो इसके लिए इसे ऐड कर लेते हैं ब्लेंडर में। इसके साथ ही ऐड करेंगे हम थोड़े से मसाले। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ एक चम्मच काला नमक, या आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। इसके साथ ही डालेंगे इसमें भुना हुआ जीरे का पाउडर। जीरे को आप ड्राई रोस्ट कर लीजिए, फिर उसको पीस लीजिए और ये पाउडर फॉर्म में बन जाएगा, तो इसे ऐड कर लेते हैं। इसके साथ ही डालूँगी काली मिर्ची। मैं आधा चम्मच यूज़ कर रही हूँ। मैं थोड़ा सा तीखा आम पन्ना बनाने जा रही हूँ। आप चाहो तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। तो लीजिए, हमारा ये अच्छे से ब्लेंड हो गया है। अब हम इस पल्प को ऐड कर लेते हैं जो हम चाशनी पका रहे हैं उसमें। इसमें अच्छे से ऐड कर लेती हूँ। अब हम इसे पकाएंगे। तो इसे हमें कम से कम दो तीन मिनट तक बहुत अच्छे से पकाना है। जब इसमें उबाल आना शुरू हो जाए उसके बाद दो तीन मिनट तक बहुत अच्छे से बीच बीच में चलाते हुए अच्छे से पका लीजिए। ये देखिए, आप इसकी कंसिस्टेंसी देख रहे होंगे, बहुत गाढ़ा है ये। ये बस इसी तरह से एक दो मिनट हम इसे चलाते हुए पकाएंगे तो हमारा ये आम पन्ने का कॉन्सेंट्रेट बिल्कुल रेडी है। दोस्तों, आप इसे स्टोर करके रख सकते हो, लेकिन आप इसे फ्रिज के अंदर ही रखें ताकि आप पूरी गर्मी इसे एंजॉय कर सकें। तो दोस्तों, ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आप इसे अब ठंडा होने दीजिएगा। जैसे ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसे सीव करेंगे, अच्छे से छान लेंगे और किसी भी, ये देखिए मैंने छान लिया इसको अच्छे से, ये इस फॉर्म में आ जाएगा आपके पास। अब हम इसे इस तरह से छानने के बाद किसी कांच की बॉटल में या किसी कांच के डब्बे में आप स्टोर करके रख सकते हो और इसे आप फ्रिज में ही रखें ताकि ये इसमें किसी तरह से कोई स्मेल या कुछ भी ना आए। वैसे आप इसे पूरी तरह से एंजॉय कर सकते हो पूरी गर्मी भर। आप एक बार बनाएं और इसे कई बार इस्तेमाल कर सकते हो। जब दोबारा से आपको बनाने की ज़रूरत हो आप फिर से बना लीजिए। तो लीजिए, मैंने लिया है ये कांच का कंटेनर जिसके अंदर हम इसे डाल लेंगे और इसे बंद करके अच्छे से रख लेंगे। तो इसे अब मैं आपको सर्व करना बता देती हूँ हम किस तरह से इसे बना सकते हैं। यहाँ मैंने लिया है गिलास जिसमें मैं डाल रही हूँ आइस क्यूब। अब हम इसमें कम से कम तीन चम्मच ऐड करेंगे या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हो या कम कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड है। तो अभी मैं इसमें दो तीन चम्मच ऐड करूँगी और इसमें डाल लेते हैं पानी और इसमें आपको कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। पानी डाल लीजिए और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए दोस्तों, ठंडा ठंडा आम पन्ना का शरबत हमारा रेडी है। अपने गेस्ट को भी पिलाइए और ख़ुद भी एंजॉय करिए, ये काफ़ी अच्छा होता है आम पन्ना। तो दोस्तों इसी तरह से बनाकर रख लीजिए, जब भी आपका मन करे आप पी सकते हो। तो बताइएगा ज़रूर कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और अपने कमेंट मेरे साथ ज़रूर शेयर करिए। तो एंजॉय करिए आम का पन्ना ठंडा ठंडा। दोस्तों इसे ज़रूर ट्राई करिएगा अपने घरों पर और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए, तो ताकि इसीलिए मैं आपके लिए और नई से नई रेसिपीज़ लाती रहूँ। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से बहुत जल्द।